जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे BSF की जॉब प्रोफाइल के बारे में। BSF की जॉब कैसी है? BSF यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। BSF की ट्रेनिंग कैसे होती है, ड्यूटी कैसे होती है, सैलरी कितनी मिलती है, छुट्टी कितनी मिलती है, प्रमोशन कितने साल बाद होता है, family rakhne ke liye mauka milta hai ya nahin milta hai, BSF के बारे में ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। जय हिंद, मैं Dnyaneshwar Ghaywat commando and physical trainer. Welcome to my YouTube channel. अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें दोस्तों, जिससे भविष्य में आपको इसी तरह की इंफॉर्मेटिव जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा बिना स्किप किए, जिससे आपके मन में जो भी डाउट्स है वो क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों, BSF, BSF यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ये BSF जो है बॉर्डर पे अपनी ड्यूटी देती है। ठीक है दोस्तों, बॉर्डर पे यानी भारत पाक जो सीमा है वहां पे BSF की ड्यूटी होती है। ठीक है, और आंतरिक सुरक्षा भी एक उसकी ड्यूटी है। कई तरह की ड्यूटी है BSF को करनी पड़ती है, लेकिन मुख्य जो ड्यूटी है भारत पाकिस्तान सीमा पे ड्यूटी करती है, बॉर्डर पे ड्यूटी करती है। ठीक है दोस्तों, तो हम ट्रेनिंग से शुरू करते हैं। ठीक है, ट्रेनिंग कितने वीक का होता है? 44 वीक का यानी एक साल का ट्रेनिंग होता है। जो अगर आप एसएससी जीडी के थ्रू कांस्टेबल के पद पे तैनात होते हैं तो आपका 44 वीक का यानी एक साल का ट्रेनिंग होता है। उसमें 22 वीक के बाद में आपका मिड टर्म ब्रेक दिया जाता है 15 वीक का, 15 दिन का। ठीक है दोस्तों, 15 दिन का मिड टर्म ब्रेक दिया जाता है, उसमें आप घर भेज दिया, घर के लिए छोड़ा जाता है। फिर आने के बाद में फिर आपका जो बचा हुआ ट्रेनिंग होने के बाद में कसम परेड होती है, और कसम परेड के बाद में आपको आपके यूनिट में, आपके बटालियन में ड्यूटी करने के लिए भेज दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब ड्यूटी कैसे होता है? ड्यूटी जो भारत पाक सीमा है वहां पे BSF Duty करती है। ठीक है, आपको पता ही है भारत पाक के संबंध कैसे है और क्या क्या होता है। ठीक है, ज्यादा बताने की जरूरत है ही नहीं। तो भारत पाक सीमा पे जो जैसलमेर जैसे इलाका है, पूरा गर्मी का जैसे एक इलाका है, वहां पे भी ड्यूटी करती है BSF। ठीक है, तो BSF और एक ड्यूटी चुनाव ड्यूटी भी करती है, आंतरिक सुरक्षा का भी, आंतरिक सुरक्षा की भी ड्यूटी BSF करती है, लेकिन मुख्य ड्यूटी है भारत पाकिस्तान सीमा। ठीक है दोस्तों, अभी बात करते हैं कि और एक भारत बांग्लादेश जो सीमा है, बॉर्डर है, वहां पे भी BSF Duty करती है। ठीक है, इलेक्शन ड्यूटी हो गया, एनडीआरएफ में भी BSF के जवान जाते हैं। ठीक है, एनडीआरएफ में भी BSF के जवान जाते हैं, एनएसजी में जाते हैं, ठीक है, एसपीजी में भी जा जाते हैं। ठीक है, वो ड्यूटी बॉर्डर पे ही है, पर लेकिन इस फोर्स में भी BSF के जवान जाते हैं, ठीक है। BSF की एक कमांडो फोर्स है, जैसे सीआरपीएफ की कमांडो फोर्स है कोबरा, वैसे BSF की कमांडो फोर्स है क्रोकोडाइल कमांडो, ठीक है। क्रोकोडाइल कमांडो ये BSF की कमांडो फोर्स है, उसमें सिर्फ BSF के जवान ही जाते हैं। ज्यादा फेमस तो नहीं है, लेकिन ये BSF की एक कमांडो फोर्स है, ठीक है। अब बात करते हैं कि सैलरी के बारे में, ठीक है। सैलरी कितना होता है, तो आपका बेसिक, जैसे आप जिस दिन आपने थंब लगा लिया, जिस दिन आपने ज्वाइनिंग कर लिया, उसी दिन से आपका पे शुरू हो जाता है। और बेसिक पे होता है इक्कीस हजार सात सौ, ठीक है। बेसिक पे होता है इक्कीस हजार सात सौ और टीए और डीए मिलता है, फिर एचआरए मिलता है, राशन मनी मिलता है अड़तीस सौ रुपये। लेकिन राशन मनी जो अड़तीस सौ रुपये मिलता है वो आपके कोई काम का नहीं है दोस्तों, क्योंकि वो आपको मेस में जमा करना होता है, ठीक है। जिस मेस में आप खाना खा रहे हो उसमें आपको देना पड़ेगा। जब आप छुट्टी जाओगे तो वो आपके काम में आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। और ट्रेनिंग में जो है टीए नहीं मिलता है, डीए मिलेगा लेकिन टीए नहीं मिलता है, ठीक है दोस्तों। जो आप जहां पे ड्यूटी कर रहे हैं वहां का रिक्स अलाउंस मिलेगा आपको, ठीक है। अगर आप बॉर्डर पे ड्यूटी कर रहे हैं या कोई सिविल इलाके में ड्यूटी कर रहे हैं तो वहां जैसे जहां पे ड्यूटी करोगे वहां का अलाउंस आपको मिलता रहेगा। ये भी नहीं है दोस्तों कि आपकी हर, अगर आपने ज्वाइनिंग कर लिया और आप BSF में ज्वाइनिंग कर लिया और आपके सीधा बॉर्डर पे चले गए तो बॉर्डर पे आपको पूरा सर्विस करना पड़ेगा, ये नहीं है दोस्तों। हर तीन साल के बाद में आपका ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। तो इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ड्यूटी थोड़ी हार्ड है लेकिन इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि तीन साल में आपका ट्रांसफर हो जाता है, हर तीन साल में, ठीक है। और अभी BSF के कैंप तो हर जगह हर सिटी में अभी लगने लगे हैं, ठीक है। तो इतना टेंशन लेने की, देखो ड्यूटी तो हार्ड है, इसके उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छी ड्यूटी है, ठीक है। अभी बात करते हैं प्रमोशन के बारे में। प्रमोशन कितना साल में होता है, कितने साल बाद प्रमोशन होता है? तो देखो सोलह सत्रह साल आपको लग जाते हैं प्रमोशन लगने के, सोलह सत्रह साल मिनिमम है, कम से कम सोलह सत्रह साल आपके प्रमोशन, एक कांस्टेबल से आपको हवलदार बनने में सोलह सत्रह साल लग जाएंगे। आप एग्जाम देके भी दे सकते हैं, आपकी सर्विस जैसे तीन साल हो जाएगी तो आप एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। जो एलडीसी थ्रू के एग्जाम आती है तो आप उसको देके आप हवलदार बन सकते हैं, एसआई बन सकते हैं, आप असिस्टेंट कमांडेंट की भी एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। तो आप एग्जाम देने के लिए एग्जाम दे सकते हैं। जैसे आप कांस्टेबल से जैसे तीन साल आपकी सर्विस पूरी हो जाती है तो आप एग्जाम दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं कि छुट्टी कितनी मिलती है। छुट्टी देखो दोस्तों, छुट्टी एज it is जितने भी एसएससी जीडी में फोर्स आती है सीआईएसएफ को छोड़कर सभी को सेम छुट्टी मिलती है पचहत्तर दिन की। ठीक है, उसमें पचहत्तर दिन में साठ दिन जो है आपके ईएल रहेगी और पंद्रह दिन जो है सीएल रहेगी। ठीक है, सीएल को कैजुअल लीव बोलते हैं। ठीक है, और इसके अलावा मेडिकल लीव पंद्रह दिन की आपको मिलती है। अगर आपको कोई इंजरी हो जाती है या कुछ बीमार पड़ जाते हैं तो आपको पंद्रह दिन की मेडिकल लीव भी मिलती है। ठीक है दोस्तों, अभी अभी बात करते हैं फैमिली रखने के लिए मौका मिलता है या नहीं मिलता है। ठीक है, फैमिली रखने के लिए देखो दोस्तों, बॉर्डर पे अगर आपकी ड्यूटी रहेगी तो फैमिली रखने के लिए मौका नहीं मिलेगा। लेकिन जब आपकी ड्यूटी कहीं दिल्ली में है या देखो अलग-अलग सिटी में भी अभी सी आर BSF के कैंप है, BSF के कैंप है तो अलग-अलग सिटी में BSF के कैंप है तो वहाँ पे आपको फैमिली रखने के लिए मौका मिल जाएगा। जैसे आपकी पोस्टिंग ट्रेनिंग सेंटर में हो गई या कोई आपका ऑफिस है वहाँ पे हो गई तो आपको वहाँ पे फैमिली रखने के लिए मौका मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं मिलेगा, मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा आपको फैमिली रखने के लिए मौका, लेकिन उसमें आपको देखना पड़ेगा कि आपकी ड्यूटी कहाँ पे है। अगर आपकी बॉर्डर पे ड्यूटी है तो आपको फैमिली रखने के लिए मौका नहीं मिलेगा। जब आप सिविल में ड्यूटी मतलब कहीं सिविल एरिया में ड्यूटी करने के लिए आओगे तो वहाँ पे फैमिली रखने के लिए मौका मिल सकता है। ठीक है दोस्तों, अभी बात करते हैं कि आपको सर्विस कितना करना पड़ेगा। ठीक है, सर्विस देखो दोस्तों, 20 साल के बाद में आप रिटायरमेंट ले सकते हो, सत्तावन साल तक आप सर्विस कर सकते हैं। ठीक है, उसमें कोई ये नहीं है। जब आप छुट्टी जाओगे तो आपको कई सारे लड़कों ने मेरे कमेंट्स किया तो सर छुट्टी पे पे मिलता है या नहीं मिलता है? सैलरी मिलेगी आपको, छुट्टी पे भी सैलरी मिलेगी। ठीक है, यह नहीं है कि आप छुट्टी जाओगे तो सैलरी नहीं मिलती है, सैलरी मिलती है दोस्तों, लेकिन जो एक्स्ट्रा अलाउंस होते हैं वो नहीं मिलते हैं। ठीक है, सैलरी मिलती है छुट्टी में भी। ठीक है, कैंटीन की सुविधा उपलब्ध होती है। ठीक है, कैंटीन जो सीएसडी कैंटीन है आर्मी की वैसे नहीं है, लेकिन कैंटीन जो सुविधा है अपने को मिलती है। ठीक है दोस्तों, जो पैरामिलिट्री फोर्सेस है जेएसएससी जीडी के थ्रू में जो भर्ती होती है उस, उसमें जितनी भी फोर्स आती है उसमें सबको एक ही जैसी कैंटीन मिलती है। ठीक है, सिर्फ आसाम राइफल को छोड़कर। ठीक है, आसाम राइफल के में क्या है कि वो आर्मी के रूल उसमें लागू होते हैं तो उसमें उनका जो कैंटीन है वो उनको लागू होता है। ठीक है, अभी आपको मैंने ट्रेनिंग का बता दिया, ड्यूटी का बता दिया, सैलरी का बता दिया, प्रमोशन कैसे होता है वो बता दिया, आपके छुट्टी कितनी मिलती है वो बता दिया, फैमिली रखने के लिए मौका मिलता है या नहीं मिलता है वो भी आपको बता दिया। फिर भी आपके मन में कोई डाउट्स है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें एंड शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।